सुबह का नास्ता आपके पूरे दिन की डाइट का सबसे एहम हिस्सा होता है आपका नास्ता तब और खास बन जाता है जब उसमें आप अंडे को शामिल करते हैं अंडे का सेवन न सिर्फ सर्दियों में बलकि आप हर मौसम में कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम जाने वाले हैं कि अगर आप अपने नास्ते में अंडे का प्रियोग करते हैं तो यह आपकी बोडी में क्या लाब दोस्तों देता है दोस्तों कई लोग अंडे को अपनी डाइट का हिस्सा इसलिए नहीं बनाना चाहते क्योंकि उन्हें लगता है कि इसके सेवन से वे मोटे हो सकते हैं अगर आपको भी ऐसा लगता है तो अंडे के इन फाइदों को अगर आप गोर से देखेंगे तो आपको ये और भी फाइदे मन लगेगा क्योंकि दोस्तों अंडे में प्रोटीन काफे अच्छी मात्रा में पाय जाता है इसलिए जो बोडी बिल्डिंग करता है उसे तो इसका सेवन ज़रूर चाहिए अंडा दोस्तों प्रोटीन का स्ट्रोथ होता है अंडे के सफेध भाग में अल्ब्यूबी नामक प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है। सुबह के समय शरीर को इस प्रोटीन की बहुत जरूरत होती है। इसलिए अगर आप रोज नास्ते में अंडे का सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर में प्रोटीन के मात्रा को बढ़ाने में मदद करता है। और अंडा एक बेहतरिन बुस्टर है एनरजी बुस्टर है। रोज नास्ते में इसे खाने से आपको पूरे दिन एनरजी मिलती है। इसके पीले भाग में हेल्दी फैट्स होते हैं जो कि शरीर को उर्जा देने का काम करते हैं। नास्ते में दोस्तों अंडे का सेवन करना अच्छे होती है इस वज़े से बच्चों को नास्ते में अंडे का सेवन जरूर कराना चाहिए रोज सुबह दोस्तों अगर आप नास्ते में दो अंडे का सेवन करते हैं तो ये एक बरपूर नास्ता हो जाता है जिसके सेवन के बाद बहुत देर तक आपको भूक नहीं लगती है जो कि आपका वजन कम करने में भी सायता करती है साथ ही बोड़ी की रोग प्रतिरोधक शमता को बनाने में भी बहुत लबकरी होता है अंडे में दोस्तों विटामिन E पाया जाता है अगर आप इसका सेवन करते हैं तो ये बालों की समस्या को दूर करता है बालों को मजबूत बनाने में बहुत लबकरी होता है साथ ही ये आपकी आँखों की रोशनी को भी लंबे समय तक बरकरार रखता है दोस्तों गर्बविती महिलाओं को अपने नास्ते में अंडे का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि अंडा भ्रून के विकास में बहुत ही ज्यादा मदद करता है तो दोस्तों ये थी एक जानकारी कि अगर आप अंडे को नास्ते में सेवन करते हैं तो क्या लाब होते हैं दोस्तों अगर आप अंडा सवेरे खाते हैं नास्ते में खाते हैं तो एक बात का आप ध्यान दे अंडे को पूरी तरह से अच्छा पकाने के बाद उसका सेवन करें अजपके अंडे का आप प्रियोग न करें अगर आप अजपका अंडा खाते हैं तो फूड पोईजनिंग का खत्रा दोस्तों रहता है तो दोस्तों अगर आपको यह जानकरी पसंद आई हो तो हमारा चैनल आप जरूर सस्क्राइब करें धन्यवाद